हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सर्फ राजसान की सभी सीमाओं को सील कर कोरोना वारिस की संक्रमन से प्रदेश की सुरक्ष्य निश्चित करने का काम किया अभी तो राजिसान की सीमा तक पहुच चुके प्रवासी राजिसानियों के रहने खाने और उन्हें 14 दिनों तक क्वारंटाइन करने के भी उचित प्रबंद किये अशोग गैलोट द्वारा लिये गए ऐसे ही ना जाने कितने ही निर्नेों के चलते आज प्रदेश के अधिकांश हिस्से इस महामारी से फिलाल अचूते हैं आज अशोग गैलोट का भील बारा मॉडल देश के अन्य मुख्य मंत्रियों के लिए प्रेडना बन चुका है वही अपने घरों से बाहर रहने प्रवासी जनों के लिए भी संकट को बढ़ा दिया है मुंबई के बांदरा में 14 एप्रेल को स्टेशन के बाहर जिटी भीड ने मुख्य मंत्री घैलोट को प्रवासी राजसानियों की सुरक्षा के लिए और भी अधिक चिंतित कर दिया उन्होंने अपने प्रवासी बंदूओं और उनके परिजनों की सुरक्षा और सहायता के लिए बहुत ही महत्वपूरन कदम उठा है अपने प्रवासी राजसानियों को मदद पहुचाने की ना सिर्फ ठान ली है बलकि उन्होंने इस योचना को मूर्थ रूप भी दे दिया है लॉक्टान की अफदी में देश के विभिन राज्यों में रहने वाले प्रवासी राजसानियों की मदद के लिए मुक्यम मंत्री अशोक गेलोग ने नौडल अधिकारियों की न्यूक्त की है इसके अलावा IFS अधिकारीों की भी नौडल अफसर के रूप में तैनाती की गई है इन अधिकारे की मुख्य जमेदारी दूसरे राजियों में रह रहे है राजस्थान यो समाज की मदद करना है कर्मत अधिकारियों को सौपी राजिवर जिम्मदारी मुख्यमंत्री अशोक गयलोत ने बहुत ही हुनहार एवं कर्मत अधिकारियों का चेहन कर उन्हें नौडल अधिकारी नियुक्ति किया है राजिसान काडर के IAS अधिकारी प्रवीन गुपता और IPS संजे अगरवाल को उत्तर प्रदेश और उत्राकंड का नौडल अधिकारी मनाया गया है वही टीजे कविदा और धीरच श्रिवास्तव को दिल ली श्रेया गुहा और सुमिता विश्वास को पस्चिम बंगार गाहितरी ए राठोड और गोविन गुपता को गुजरात का नौडल अधिकारी बनाया गया है वही डा दीप, नारायन पांटी और भुपेंद्र साहु को मध्यप्रदेश और 36 गड़ की जिम्यदारी दी गई है राजसान सरकार ने मुगदा सिन्ह और विकास कुमार को महराश्टा, नवीन महाजल और सुनील दत को पंजाब और जंबु कश्मीर, हेमन कुमार गेरा और जंगा श्री निवास को हर्यारना और हिमाचल प्रदेश का नौडल अधिकारी बनाया है डा, आर, वेंकटेशपुर और भीजो जोड जॉसिफ को तमिलनाडू, केरल और करनाटक का नौडल अधिकारी बनाया गया है ओडिशा की सिम्यदारी विश्नु चरन मलेक और उतकल रंजन साहु को दी गई है वही असम और उत्तरपूर भी राज्यों में रह रहे रहे राजसानियों की देखपाल अश्मीनी भगत और संजीब फुमार को दी गई है सभी अधिकारी कोरोना वारिस को लेकर केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा जारी इंडिशा नर्देश का फालन सु निश्रत करेंगे साथी प्रवासी राजसानियों की सामने आ रहे समस्याओं का तुरं निदान करेंगे अधिकारी ये भी सुनिश्ट करेंगे कि राजसान में किसी भी प्रवासी को परिशानी का सामना नहीं करना पड़े साथ में देश के अन्य राजु में रहरे राजसान वासीों को भी कोरोना संकट में उत्वन परिस्तितियों का सामना नहीं करना पड़े जैपूर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट